हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इटूब चनल पर तो गाईस आज की सुड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि इन्फिनिक्स मोबाईल में कीबोड पर लगे फोटो को कैसे हटाएं या कैसे डिलीट करें तो गाईस अगर आप चनल पर पहली बाहर आएं चेक कर लेना आपके फोन में मिल जाएगा तो आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है फिर आपको यहां पर कीबोड एंड इन्पूट मेथड नाम की एक सेटिंग मिलेगी इस सेटिंग पर क्लिक कर देना है तो चले क्लिक करते हैं दोस्तों अगर आपके phone में आपको बता दूँ additional setting नहीं है तो फिर क्या करना है setting में आकर उपर अगर आप search box में click करके लिखेंगे keyboard and input method तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा आप चेक कर लेना आपके phone में होगा नीचे उपर मिल जाएगा इस पर click कर देना तो वहीं पर आप आजाएंगे देखें उसी setting में और यहाँ पर आने के बाद आपको gboard नाम की एक setting मिल जाएगी देखें gboard पर click करते हैं gboard पर जैसे click करेंगे तो यहाँ पर theme नाम की देखे एक setting मिलेगी theme पे click कर देना है जैसे theme पे click करेंगे तो जो photo set है यहाँ पर so कर रहा है photo हटाने के लिए या delete करने के लिए आप इस photo पे एक पर click करेंगे यहाँ पर तो इस प्रकार का आ जाएगा और यहाँ पर delete का एक option मिल जाएगा इस delete वाले option पे click करना है फिर आपको ok कर देना है जैसे ok करेंगे delete हो जाएगा और यहाँ पर default set रहेगा आप देखिए यहाँ पर system auto है आप चाहें तो यहाँ पर इस default पे click कर सकते हैं फिर apply कर देना इस प्रकार करेगा अगर आप अपने keyboard को dark करना चाहते हैं black तो इस last वाले चाहते हैं वैसा set कर लेना फिर आपको simply guys buy a cana है बाएक आने के बात चलिए keyboard को open करते हैं और आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर देखिए keyboard को अमने open कर दिया यहाँ से photo हर चुका है कहीं पर भी आप keyboard open करेंगे keyboard यहाँ से हटा रहेगा photo यहाँ से हटा रहेगा guys और guys दूस यहाँ पर हम कुछ type करते हैं उसके नीचे एक icon है तीर का इस छोटे से icon पर क्लिक करना है तो यहाँ पर setting आ जाती है कुछ तो आज की उडिम बस इतना ही उडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू